पोहरी चौराहे पर चल रहे पालसमाज के चक्काजाम में पोहरी से कांग्रेस विधायक कैलाश कुशवाहा भी मैदान में उतरे। शहर के पोहरी चौराहे पर पालसमाज के द्वारा कल से धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। पालसमाज के लोगों ने इकट्ठा होकर पोहरी चौराहे के चारों मार्गों को ब्लॉक कर दिया है। पालसमाज के कई नेता और समाज के लोग पोहरी चौराहे पर पीड़ित परिवार को समर्थन देने पहुंचे। साथ ही इस कड़कड़ाती ठंड में रात भर पीड़ित परिवार पोहरी चौराहे पर धरना देता रहा। परिजन दोषी पुलिसकर्मियों पर FIR की मांग को लेकर अड़े हुए हैं। बता दें कि 20 वर्षीय रविंद्र पाल अपने दो रिश्तेदार रामवीर पाल और राजकुमार पाल के साथ बाइक से सिरसो थाना क्षेत्र के केरोली गांव अपनी बड़ी बहन के ससुराल किसी कार्यक्रम में शामिल होने जा रहा था। वहीं अन्य परिजन और रिश्तेदार ट्रैक्टर ट्रॉली में समारोह करने के लिए थे। तभी मंगलवार की शाम 7 बजे के लगभग सुरवाया थाना के सामने उनकी बाइक डिवाइडर से जा टकराई। इस घटना में रविंद्र की मौके पर ही मौत हो गई थी।
विधायक साहब, जो आज पोहरी घोड़े चौराहे पे जो चक्का जाम हो रहा है, इसका क्या कारण है?
मैं सबसे पहले तो हमारे भाई के निधन पर दुख व्यक्त करता हूं और जो shivpuri की पुलिस ने हमारे भाइयों के साथ, बेगुनाह भाइयों के साथ जो अत्याचार किया है, पैसे के लालच के लिए उनमें मारापीट की है और जो भैया ख़त्म हुए उनके पिताजी के साथ भी अत्याचार किया है, तो इससे निंदा ही और क्या बात है। सिर्फ उन्हें नोटों की छाए में उनकी आंखें बंद हो गई हैं, इंसानियत मर चुकी है और अब shivpuri जिला सहन नहीं करेगा। और मैं मेरी जनता के साथ हूँ। बहुत अत्याचार हो गया है हर थाने पे, जैसे कंट्रोल की दुकान होती है ना, ऐसे कमाई की, नोटों की कमाई के लिए कंट्रोल की दुकानें खोली हैं। हमारे कप्तान भाई और पुलिस
पुलिस कप्तान।
एसपी साहब की आंखें पता नहीं है बंद है कि खुली हैं, किधर ध्यान है समझ में नहीं आ रहा। कलेक्टर साहब भी ध्यान नहीं दे रहे। और मैं यही कहूँगा कि प्रशासन से अब बहुत हो गई है, अति हो गई है, अब आपको बख्शा नहीं जाएगा। जनता से बड़ा ना शासन ना प्रशासन, और जनता ही सर्वोपरि है और जनता के साथ अत्याचार होगा। अब आपका गला भर चुका है, अब आप सहन नहीं किया जाएगा, यही मैं कहूँगा। और हमारे पूरे परिवार को न्याय मिलना चाहिए, उनके साथ अत्याचार के हुए इसका जवाब दें और सामने आए कि ऐसा क्यों हुआ और ऐसा क्यों किया आपने, कि सब कुछ आपको पैसे की भूख के कारण आपने किया। अगर यही परिवार आपके पैसे मुंह में पैसे भर देता तो शायद आपका मुंह बंद हो जाता।
पुलिस का कहना एक है, पुलिस का कहना एक है कि चेक इन के दौरान में हमने इनको रोका तो ये रुके नहीं और ये बैरिकेड से टकरा गए।
देखो ऐसा है,
नाइट में थी सर, 6:30 बजे की बात, 7 बजे कोई चेकिंग
कुल मिला के ये है कि चेकिंग के द्वारा आपको रोका तो गाड़ी चलते में आप बीच में उसको कर सकते हो क्या?
नेशनल हाईवे पर,
हाईवे पर गाड़ी तेज चल रही है तो। और एक बात बताओ, ये नियम का चेहरे पे है, ये देख लेते हैं कि ये भला आदमी है, ये सीध रहा है, बात तो आप रोकने के लिए गए, और ये जो तेज होता है बास के बाप बाप बना के बाद छोड़ देती हैं। ये कौन सा तरीका है?
और हॉस्पिटल में गेट लगा के मारना,
और फिर वहाँ की घटना हुई तो हुई, वो ईश्वर चलो ठीक है, तुमने अति कर दी है शिवपुरी थाने में, शिवपुरी कोतवाली में उनको रात भर पीटा है, उन्हें डंडे मारे हैं। ये कौन सा तरीका है ये अत्याचार? और हॉस्पिटल में भी हाथापाई की है,
उनके जो प्रूफ थे जो मोबाइल में वो सब डिलीट करवा दिए।
मोबाइल भी छीन लिए उनके, मोबाइल भी छीन लिए उनके।
मोबाइल छुड़ा के ना उनके जो उन पर वीडियो थी वो भी आपने डिलीट करा दी। तो चल क्या रहा है अब? तो जो हमारी यहाँ के सभी भाई सर्व समाज जनता, हमारी बघेल समाज जो करेगी, हम उनके साथ ही, उनका फैसला मेरा फैसला है।
क्या नाम है भाई साहब?
मैं एडवोकेट महेंद्र बघेल, अखिल भारतीय पाल महासभा युवा जिलाध्यक्ष शिवपुरी।
आज जो आप पोहरी घोड़े चौराहे पे जो और आप जो हड़ताल पे बैठे हुए हो, ये क्या कारण है इसका?
इसका कारण यह है सर, मंगलवार के शाम 7 बजे की घटना है और सुरवाय थाने पर हमारा भाई रविंद्र पाल 3 लोगों के साथ मोटरसाइकिल से आ रहा था। उसी समय जब पुलिस या चेकिंग कर रही थी, हमें पता नहीं है क्या कर रही थी, उन्होंने एकदम जब गाड़ी नहीं रोकी तो गाड़ी उन्होंने रोकने के लिए उन्होंने पुलिस ने एकदम बैरिकेड खिसकाया। तो बैरिकेड खिसकाने के बाद बाइक टकरा गई। टकराने के बाद एक लड़के की मौके पर ही मौत हो गई और 2 लड़के गंभीर घायल हैं और वो एक शिवपुरी भर्ती है, ग्वालियर भर्ती है। इसके उपरांत जो हमारे लोगों ने वहाँ उपस्थित लोगों ने वीडियो बनाया वहाँ का घटना मौजूद का, तो पुलिस ने उन लोगों को पकड़ करके उनकी उसकी वीडियो मारपीट करके डिलीट करवाई। उसके बाद हम जब बॉडी को लेकर अस्पताल आए तो यहाँ पर डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया रविंद्र पाल जी को। और मृत घोषित होने के बाद जो हमारे लोगों ने वीडियो बनाया, वीडियो बनाने के बाद पुलिस यहाँ का कोतवाली पुलिस आई। कोतवाली पुलिस ने हमारे लोगों के साथ उनको उठा करके ले गई और उनके साथ और लाठी चार्ज किया और उसके और तो हमारे जो मृतक के पिता है उनके साथ भी मारपीट की और इतनी मारपीट की उनको उनकी मोबाइल छुड़ा छुड़ा करके उनके मोबाइल से जो वीडियो रिकॉर्ड किया गया था उस वीडियो को उन्होंने हटाया और उनको बंद कराया। जब किसी भी प्रकार से माननीय विधायक जी का फ़ोन आया तब उन लोगों को छोड़ा और फिर हमने कहा पुलिस पर कार्रवाई की जाए, पुलिस पर FIR की जाए, तो SP साहब ने मात्र जांच का आश्वासन देते हुए कोई गंभीर कार्रवाई नहीं की।
फिर आप क्या चाहते हैं? आप?
हम ये चाहते हैं कि उक्त जो पुलिस वाले आए हैं उन लोगों पर जो उन्होंने हमारे लोगों के साथ अनैतिक रूप से मारपीट की है, उन पुलिस वालों पर FIR हो और सुरवाया थाने के जो लापरवाह हेड कांस्टेबल और थाने के कोतवाली थाने के कांस्टेबल एवं दोनों थाने के इंचार्ज TI और दरोगा जी दोनों सस्पेंड हो और इन पर FIR हो।